Hello guys, welcome back to my channel और मैं हूं अंकित। तो फाइनली आप लोग सभी का पेपर जो NEET का था वो ख़त्म हो गया और बहुत सारे बच्चे अच्छे स्कोर किए और बहुत सारे बच्चे हैं जो उनका स्कोर अच्छा नहीं आया। चलो कोई बात नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जितना आपने मेहनत किया, आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, वो ज़्यादा मैटर करती है। तो बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं कि भैया मेरे इतने स्कोर आए, इतने आ रहे हैं, तो मैं क्या करूँ, करियर ऑप्शंस बताओ, मुझे ड्रॉप लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो आज का वीडियो में मेनली हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि आपको ड्रॉप लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, अगर ड्रॉप लेते हैं तो आगे चल के क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं और किन को ड्रॉप लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इंडिया में total 25 lakhs, 24 25 lakhs NEET aspirants इस एग्जाम को देते हैं और ये हर साल दो से तीन लाख बढ़ते ही हैं और इस बार तो चार लाख बढ़ गए। और उनमें से Selection कितने का होता है जो अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में जाते हैं, सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहा हूँ, तो हार्डली वन टू टू परसेंट। बाकी बच्चों का क्या, जो नाइन्टी एट परसेंट बच्चे बच जाते हैं अप्रॉक्स में, तो उन बच्चों का क्या, उन बच्चे फिर अलग अलग ऑप्शंस एक्सप्लोर करने लगते हैं। कोई, कई लोग बीएमएस देखते हैं, कई लोग बीडीएस देखते हैं, कई लोग प्राइवेट की तरफ चले जाते हैं, कुछ लोग Mbbs abroad चले जाते हैं। लेकिन जो लार्ज अमाउंट में जो बच्चा बचता है ना, वो देखता है ड्रॉप लेना, क्योंकि जो सबसे सिंपल और उस टाइम एक ही सॉल्यूशंस दिखता है कि बस ड्रॉप ले लेता हूँ, अगले साल वापस से NEET का तैयारी करूंगा और अगले साल हमारा Selection हो जाएगा। देखो, ड्रॉप लेना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अब आप अगर खुद से ड्रॉप ले रहे हो अपने कॉन्फिडेंस के हिसाब से, ये अगर आपका डिसीजन है, अगर आपके पेरेंट्स का डिसीजन है, तो ड्रॉप लेना सबसे बेस्ट ऑप्शन है। लेकिन अगर आप किसी और के इन्फ्लुएंस में आकर, कोई टीचर बैच लॉन्च कर रहा है, आपको भरोसा दिला रहा है कि अगली बार आप साढ़े छः सौ लाओगे, सात सौ लाओगे, इस टीचर से पढ़ लो, सब कुछ यही है, एक पूरा एक ऑडियंस बनाया जाता है, एक फेम बनाया जाता है, उसको क्रिएट किया जाता है और आपके सामने से प्रस्तुत किया जाता है। अभी आप यूट्यूब चैनल पे चीज़ें देख रहे होंगे, एक पूरा आपको प्लानर बना के देंगे। अगर उसके इन्फ्लुएंस में आकर आप अगर ड्रॉप ले रहे हो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, या फिर किसी चीज़ से बचने के लिए ड्रॉप ले रहे हो आप, कि अपने पेरेंट्स को बस एक झूठा दिलासा दिलाने के लिए कि पापा या मम्मी अगले साल मैं अच्छा कर लूँगा, और आपका अंदर वो नहीं कर रहा है कि मैं अगले साल भी मेरा यही कंडीशंस होगा, तो प्लीज़ बिल्कुल ड्रॉप मत लेना। देखो, ड्रॉपर का सबसे बड़ा चीज़ क्या होता है ना, बहुत सारे बच्चे ड्रॉप ले लेते हैं, अच्छे से पढ़ाई करने लगते हैं, लेकिन उनके दिमाग में एक ही चीज़ें बार बार क्लिक करती है कि मैं एक फेलियर स्टूडेंट हूँ, मेरे से NEET नहीं हो रहा। और दुनिया भी इसी नज़र से देखती है, ये हमारा गलती नहीं है, आपका गलती नहीं है, दुनिया भी इसी नज़र से देखती है कि उनका NEET नहीं हुआ है तो मतलब नहीं होगा। और वो जो चीज़ें होती है ना, वो हमें और डीमोटिवेट करती है, अंदर ही अंदर खाई जाती है, डिप्रेस्ड हो जाते हैं बच्चे, पैनिक अटैक आते हैं, और जो सीरियस केस होते हैं, जो आगे चल के बढ़ जाता है, वो सुसाइडल टेंडेंसी में बदल जाता है। तो इसलिए बोल रहा हूँ, ड्रॉप लेने से पहले हमें, मैं हमेशा बोलता हूँ, ड्रॉप लेने से पहले हज़ार बार सोचना। ये जो टीचर्स आके बैच लॉन्च कर रहे हैं, आपको भरोसा दिला रहे हैं, उनके चक्कर में बिल्कुल मत पड़ना। देखो, इंडिया में जो कोचिंग इंडस्ट्रीज है ना, उनका मार्केट एक बहुत ही बड़ा है।
और खास करके अगर बात करूँ तो ऑनलाइन का, और उनका जो 95% जो बिजनेस चलता है ना वो ड्रॉपर्स बैच चलता है, क्योंकि 2% बच्चे का Selection होता है और 98% जो बच्चे बच जाते हैं उनके बारे में बात करना नहीं चाहते हैं कि आपके पास दूसरे भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। उनके सामने बस लाके प्रस्तुत कर दिया जाता है कि भाई ड्रॉप ले लो, अगले साल आप क्रैक कर रहे हो। फिर बच्चे ड्रॉप लेते हैं, फिर एक बार और ड्रॉप लेते हैं और फिर और ड्रॉप लेते हैं और एक लूप में फंस जाते हैं। और जब सामने वाले इंसान को कुछ नहीं दिखता है ना, तो वही बच्चे कोई गलत कदम उठा लेते हैं। तो ड्रॉप लेने से पहले बार बार सोचना, हज़ार बार सोचना, उसके बाद ही ड्रॉप लेना। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ या फिर आपको गलत नहीं दिखा रहा हूँ कि ड्रॉप नहीं लेना चाहिए, कोई और ऑप्शंस देख लो। नहीं भाई, ड्रॉप लेना चाहिए, लेकिन एक कंडीशंस के अनुसार। अभी आगे चल के मैं अभी आपको ये भी बताऊंगा कि किन बच्चों को ड्रॉप्स लेना चाहिए। तो बहुत सारे आपको एक दो दस वीडियो मिल जाएंगे यूट्यूब पे जहाँ पे एक दिखाया जाता है कि देखो इसने ड्रॉप लिया, इतने से इतने नंबर जंप किया। भाई कितने बच्चे वैसे किए, 20 लाख में 100 बच्चे, कितना परसेंटेज हुआ, बाकी बच्चों का क्या? ऐसा नहीं होता कि NEET का जो एस्पायरेंट्स होते हैं, NEET के जो एस्पायरेंट्स होते हैं वो सारे लोग पढ़ते ही नहीं है। 50% स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो मानना पड़ेगा जो बिल्कुल सीरियस नहीं होते हैं पढ़ाई के मामले में, चलो उनको हटा दिया जाए, लेकिन जो 50% स्टूडेंट होते हैं ना वो सीरियस होते हैं, और उनमें से 5% ऐसे बच्चे होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा सीरियस होते हैं, लेकिन फिर भी Selection कितने का होता है, 2% हार्डली। तो जो बच्चे पढ़ रहे होते हैं ना और उनका Selection नहीं होता है ना, तो उनको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और उनको फील होता है कि भाई इतना पढ़ा इतना पढ़ा फिर भी उतना नंबर क्यों नहीं आया। और ये आपका गलती नहीं है, ये हमारे देश का कट ऑफ इतना हाई चल गया। और उसके बाद ये जो NEET का पेपर लीक हुआ, ये हुआ वो हुआ, आप मानो या ना मानो, इंडिया में हर एक साल 2 से 5 हज़ार बच्चे ऐसे होते हैं Medical college में जो वहाँ जाना डिजर्व नहीं करते हैं, लेकिन वो जाते हैं। क्यों? इन्हीं सब चक्करों के कारण। पेपर लीक हो गए, पेपर बिक गया और वो चले जाते हैं Medical college में, और उनका खमियाजा किस किसे भुगतना पड़ता है? जो बच्चे अच्छे से पढ़े हैं, और फिर उनको एक फेलियर का टैग लगा दिया जाता है कि तेरे से NEET नहीं हुआ मतलब तू कर नहीं सकता है। कैरियर में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, बस किसी के दबाव में आके ड्रॉप मत लेना। अब मैं बताता हूँ किनको ड्रॉप लेना चाहिए। देखो, अगर आप ट्वेल्थ के साथ NEET दिए हो, अगर इस इस साल आपने ट्वेल्थ किया, अब अभी आप NEET दे रहे हो, तो आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं बिल्कुल मत सोचना। आपके 50 मार्क्स बन रहे हैं, 100 मार्क्स बन रहे हैं, 200 बन रहे हैं, बिल्कुल मत सोचना। आपको अगर NEET करना है, Doctor बनना है, तो आपको एक ड्रॉप लेना चाहिए, ईमानदारी से ड्रॉप लेना, उसके बाद अगले साल आपका अच्छा नंबर आएगा। लेकिन अगर आपने एक ड्रॉप ऑलरेडी ले चुका है, जैसे लास्ट ईयर 2023 में आपने NEET दिया था, एक ड्रॉप लिया अभी हो, और अगर आपके मार्क्स 200 से कम आ रहे हैं, 200 से अगर आपके कम मार्क्स आ रहे हैं, तो बिल्कुल भी ड्रॉप मत लेना, दूसरा ऑप्शन देख लेना, B M S, M B B S abroad, कुछ भी दूसरा ऑप्शन देख लेना। ऐसा नहीं कि मैं आपको डीमोटिवेट कर रहा हूँ, लेकिन आप दूसरा ऑप्शन देख लेना। ऐसा ही किसी के दबाव में आके बिना किसी चीज़ को डायरेक्ट सडन से ड्रॉप मत लेना, एक क्विक डिसीजन बिल्कुल मत लेना। अगर आपका दो, अगर आपने दो ड्रॉप ऑलरेडी ले चुका है, अगर और आपके मार्क्स अगर 450 या फिर 400 से कम आ रहे हैं, तो फिर ड्रॉप लेने के बारे में सोचना भी मत। पेरेंट्स से डिस्कस करना और दूसरे ऑप्शंस के बारे में सोचना। देखो, एक क्या है ना, मार्केटिंग क्रिएट किया जाता है कि NEET निकाल लोगे तभी लाइफ है, NEET के बिना कुछ भी नहीं है, ज़िंदगी है ही नहीं NEET के बिना।
भाई ये सब झूठे बातें हैं, ये सब बस कोर्स बेचने का तरीका है। बहुत सारे बहुत सारे चीज़ें ऑप्शन है लाइफ में, NEET ही सब कुछ नहीं है। इन फ्यूचर मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास अल्टरनेट ऑप्शंस क्या है, ये उनके लिए बता रहा हूँ। अल्टरनेट ऑप्शन उनको देखना है जो दो DROP ऑलरेडी ले चुके हैं और उनका मार्क्स 400 से कम आ रहे हैं, या फिर DROP लिए हैं, बहुत सारे तीन चार DROP ले लिए हैं और उनका मार्क्स नहीं बढ़ रहा है, Selection नहीं हो रहा है। तो ऐसा नहीं भाई कि आपको बस लगे रहना है, लगे रहना है, लगे रहना है, एक भेड़ चाल में चलते रहना है। आपको सोचना पड़ेगा कुछ ना कुछ। आपने NEET क्रैक नहीं किया इसका मतलब ये नहीं कि आपने लाइफ में कुछ नहीं किया। बहुत सारे आगे चल के ऐसे ऐसे लोगों ने मुकाम हासिल किया है जो NEET नहीं निकाले थे। तो इन सभी चीज़ों को बातों पे आप बिल्कुल भी मत देखना और DROP लेना। अगर आप DROP लेने के बारे में सोच रहे हो, अब जो मैंने क्राइटेरिया बताया अगर उस क्राइटेरिया में आप फॉलो कर रहे हो तो आप DROP लेना, बिल्कुल मिल लेना। लेकिन DROP लेना एक अच्छे कोचिंग से, अगर पॉसिबल हो तो ऑफलाइन कोचिंग जाना, ऑफलाइन कोचिंग में जाना, अच्छे से पढ़ाई करना। अगर आपके पास वो सुविधा नहीं है ऑफलाइन का तो आप ऑनलाइन से भी ले सकते हो, अच्छे बैच से देख लेना। लेकिन बैच लेने से पहले सौ बार उसमें भी सोच लेना कि जो बैच आप ले रहे हो आपके लिए सुटेबल है या नहीं है। किसी हाइप में आकर कोई बैच मत लेना। यहाँ पे मैं किसी कोचिंग का नाम नहीं ले रहा हूँ, किसी भी चीज़ का नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन जो आपके लिए जो बैच सही है उसी बैच को आप प्रीफर करना। किसी भी चीज़ को आकर दबाव में बिल्कुल काम मत करना। देखो जब हम लोग DROP लेते हैं ना तो क्या होता है ना कि जब स्टार्टिंग में तो एक होता है कि हमारे अंदर जोश होता है कि इस बार NEET नहीं हुआ मम्मी पापा अगली बार मैं फोड़ के दिखाऊंगा, अच्छे से करूंगा। और फिर हम लोग पढ़ाई स्टार्ट कर देते हैं, बिल्कुल अच्छे से स्टार्ट कर देते हैं और स्टार्टिंग का एक दो मंथ्स अच्छे से पढ़ते हैं। फिर जो हमारे पढ़ने का जो लय होता है ना वो ढीला पड़ने लगता है। फिर से आता है दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फिर वैसा ही हाल हो जाता है जो लास्ट ईयर हमारा हाल था। फिर बच्चे शिफ्ट हो जाते हैं इधर उधर, बौखलाने लगते हैं और फिर बच्चे चले जाते हैं डिप्रेशन में और फिर पढ़ाई नहीं होती है। तो इसलिए अगर आप DROP ले रहे हो ना तो जिस तरीके से आप स्टार्टिंग में सोच के पढ़ रहे हो कि हमको दो महीना ऐसा पढ़ना है, पूरे साल आप उसी तरीके से पढ़ना, लगे रहना। आप सोचना आपके पास कोई ऑप्शंस नहीं, इसको हमको करना है, करना है, करना है, क्योंकि आपने एक साल पीछे कराया लाइफ में। DROP लेना कोई एक छोटी डिसीजन नहीं है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ DROP लेने से पहले पेरेंट्स से बिल्कुल डिस्कस करना, खुद का डिसीजन मत बनाना। आप अगर एक साल DROP ले रहे हो ना, इसका मतलब कि आप एक साल लाइफ में पीछे जा रहे हो, आप एक साल उसी चीज़ के लिए रिपीट कर रहे हो, बर्बाद कर रहे हो। तो अगर आप उस चीज़ को अच्छे वे में यूटिलाइज कर लिए, अच्छे से पढ़ लिए, तो फिर जो आपने जो लाइफ का एक साल दिया ना वो बर्बाद नहीं हुआ, वो फिर आपका लाइफ का बेस्ट ईयर होगा। तो DROP लो, जो मैंने कंडीशंस बताया अगर उस कंडीशंस में आप फॉलो कर रहे हो तो आप DROP ले लो। लेकिन DROP लेना तो पूरे साल अच्छे से मेहनत करके पढ़ना, और ज़्यादा भी मत सोचना। हर कोचिंग हर टीचर बेस्ट होते हैं। अगर आपके पास सुविधा नहीं है, आपको कम चीज़ों में मिल रहा है करने को, कि मैं आपके पास एक ही ऑप्शन है कि इसी में आपको पढ़ना है, तो उसमें भी पढ़ लेना आप। कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होता और कोई भी चीज़ सबसे बेस्ट नहीं होता है। मैक्सिमम चीज़ें हमारे ऊपर डिपेंड करती है।
लेकिन अगर आपके पास सुविधा है कि आप ऑनलाइन कोचिंग ले पा रहे हो, ऑफलाइन कोचिंग ले पा रहे हो, तो जो भी लेना अच्छा लेना। अगर आपको और भी कोई करियर ऑप्शंस के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर गिवन है, तो वहाँ से आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हो। और एक अच्छी खबर आपको ये बता दूँ कि जो लास्ट थ्री मंथ से मैं मेंटरशिप प्रोवाइड कर रहा था NEET बच्चों को, तो उसमें से लगभग बीस या पच्चीस बच्चों का NEET में Selection हो गया है। तो इन फ्यूचर उन बच्चों का आपको इसी चैनल पे इंटरव्यू देखने को मिलेगा और उसमें से छः से सात बच्चों का सिक्स हंड्रेड प्लस मार्क्स आया है। तो हमारे लिए एक अच्छी खबर है, हमारे जो यूट्यूब फैमिली है जो हमारे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप लोगों के लिए भी एक अच्छी खबर है। जो भी चीज़ें मैंने इस वीडियो में बताया मेरा खुद का पीओवी था। तो अगर आपको भी कुछ चीज़ें शेयर करना है कि भैया ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली व्हाट्सएप पे टेक्स्ट कर सकते हैं। तो बस मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।